तो भाई साब सारे सारे रिकॉर्ड टूच गे हैं इस साल की जो भी बड़ी बड़ी फिल्में थी सब धरासाई हो चुकी है डाइनासौर ने जो चिंखाडा है डाइनासौर ने जो तबाही मचाई है रेस्ट इन दा पीस ओल रिकॉर्ड भाई सारे के सारे रिकॉर्ड एनिमल मूबी भाई सबी रिकोर्ड को ऐसे चुटकियों में मसला है I think मुझे लग रहा है कि जब एडवांस बुकिंग इसकी हुई थी फर्स डे की यानि कल डे वन ओपनिंग की भाई 95 करोंड वर्ल्ड वाइड एडवांस बुकिंग हुई थी जो मात्र 4 से 5 करोंड रहे गया 100 करोंड की अडवांस बुकिंग लेनी में जो यहां तक की बाहुबली 2 की अडवांस बुकिंग के रिकोर्ड को भी खदेड देता है जो आराउंड में आराउंड 90 करोंड के आसपास थी जो नमबर वान पर बैटी थी भाई परभास, एक ऐसे एक लोते स्टार है जो जिनके सामने ये रिकोर्ड्स बिलकुल मायने नहीं रखते हैं ये रिकौर्ड तोलने नहीं आते हैं ये रिकौर्ड क्रियेट करने आते हैं लाइक वह यह आला सीन हो गया जैसे बॉलिवूड में सहरूख खान यह record तो नहीं record प्रियेट करने आते हैं बॉलिवूड में ऐसे बड़े-बड़े record set किये जवान पठान से ऐज सेम भाई सालार में प्रफास नहीं जो record set करे हैं मुझे नहीं लगता कि आने वाले टाइम पर कभी ठूटने वाले हैं तो सभी चीज़ ओपर बात करेंगे फर्स डे कैसे क्या occupancy रही है कितना collection किया है कितना overseas से आया कितना वर्ड वर्ड आया कितना net collection कितना और भी जगह से कर रखा है और आज डे टू की एडवांस की कैसी है आज क्या growth down हुई है या फिर high हुई है जो भी होगा सभी चीज़ ओपर करके निजर मारेंगे क्या करना है वीडियो को एक लाइक नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करना है तो चलिए तो शुरू करते हैं तो वाई सब कल की full day occupancy थी morning से ही 88% की afternoon में 86% evening में 87% night soj night so जो तबाही डाली है टिकेट नहीं मिल ले थी लोग को वापस आ रहे थे लोग क्योंकि फुल हाउस फुल सो चल ले थी evening से night में जो हाउस फुल चले बैसे तो कल full day ही हाउस फुल चले हैं वाई सुबह लोग सोते हैं लोग साड़े बारा वजे movie देठने जा रहे हैं रात क बारा वजे देन उसके बाद दो तीन बजे चार पांच बजे तक सारे slots फुल चल ले थे I think सुबह ही सारे पांच या छे बजे के आसपास ही booking हाई चल ले थी उसी टाइम हाउस फुल चल ले थे तो बाई पूरा दिन जो तबाही का मंजर देखने को मिला है जबर दस रहे बाई साब सालार ने कल ओपनिंग करी थी प्री सेल्स में मतलब एडवांस बुकिंग 95 करोण से वर्डवाइड 95 करोण के साथ स्टार्ट किया है 30,50,000 के आसपास टिकेट सोल्ड आउट करें हैं फर्स डे ओपनिंग में जो की huge record है जो बाई साब इस साल तो साहयत किसी ने तोड़ा था सारे record को धरासाई कर दिया बाउजूद इसके डंकी मूवी चल दिया भाई वो डंकी मूवी जहां सारूप खान है जो पहले ही EMI दो मनलब जो जबरदस feedback ले चुके हैं पठान और जबान से जिनकी दो ब्लॉक पस्तर मूवी जा चुकी है बाउजूद इसके सालार भाई प्रभास ने जो collection किया है प्रभास ने जो तबाही डाली है मलब जनता यार I don't know क्या ही planning है उनकी इतनी सारी ब्लॉक पस्तर मूवी जाए है बाउजूद इसके सालार को जो भर भर के प्यार दिया है मलब खुले हाथों से पैसा लोटाया है भाई बताऊंगा म पार के response आया है और लेंग्विज नेट इंडिया से ही 95 करोड के आसपास अर्ली एस्टिमेट आते दिख रहा है भी यह फ्लेक्सिवल है ऑफीसियल जब आएगा तो उस पे आलेंग वीडियो बना दी जाएगी और लेंग्विज को मिला के 95 करोड का advanced collection आते दिख रहा है ज आल इंडिया ग्रॉस कलेक्शन ये मूवी 112 करोड के आसपास करती नजर आ रही कल डे वन पर और सीज से कल आते नजर आ रहा है लगबग में लगबग 60 करोड तो टोटल वर्ड वर्ड वाइट कलेक्शन कल कितना होता है डे वन का अर्ली एस्टिमेट है एक सो पिचतर प्रभास ही देखने को मिलेगा और उपही हुआ वही हुआ अर्ली एस्टिमेट है ओफीसियल रिपोर्ट आएगी हुनो जी आकड़ा 180, 180 या 190 भी महुच जाए जो भी ओगना तवाही बिल्कुल सालार ने जो प्रभास ने जो करा है ना भाई दाइनासौर दालिंग वह रावडी वाला प्रभास भाई एक मान रहा है तो सरे सारे बिखर जा रहे हैं सेम चीज़ सालार में होने को देखने को मिली है वही मज़ा गया 175 क्रोन डे 1 का कलेक्शन बंदे की बात पर आते कि आज डे 2 में क्या रुजान है भाई आज क्या हालत है मूवी की तो आज बहुत भाई साब डाउन हो चुका है होता है यही है एकसर ही होता है कि साउत की मूवी में फस्ट डि अकर इनकम हाई जाती है फस्ट ओपनिंग हाई रहती तो सेकंड डे डाउन हो जाता है वह शोड़ा मूडा नहीं, पोटी-फिप्टी परसेंट का डाउन्मेंड देखन करोन के आज पास नजर आ रहा है और से 35 करोन आज देखने को मिला है जो भी था कल से 50% डाउन हो चुका है ओवर्सीज से भी और नेट इंडियन कलेक्शन से भी यह होता है लियो के नाइबर भी यह हुआ था इवन जवान बड़ी-बड़ी मुवीज को ले लो लेकिन अक्सर 10-120 करोन भी देखने को मिल जा लेकिन 100 करोना सेकेंड डेवे परी नजर आएगा लेकिन भाई साफ 120 या 120 या 130 करोन भी आज आ जाता है डे टू पे मिरेकली ओवर्सीज से जवर्दस रेस्पॉंस मिल गया क्योंकि ओवर्सीज का डेटा कवर अब करना इतना हलुआ नहीं है क्योंकि भाई बहुत फ्लेक्सिवल होता है अगर डेटू पे आ जाता है तो दो ही दिन भी ये मूवी 300 करोर कंप्लीट कर लेगी जो की यूज कलेक्शन है भाई लाइफ टाइम कलेक्शन होता है मूवी का जो मैं तबाही डाल दी भाई दाइनासौर प्रभास यही कमबेक चाती थी जनता और यही आया है मूवी को पॉजिटिव एंड निगेटिव मिले हैं किसी ने बहुत ज़्यादा बुराई भी करी है क्योंकि देवो बुराई इस या भगवान है जो भी है जो से एक खरोच भी नहीं आ रही है जबकि साइड में एनिमेल मूवी में संदीव रिट्नी वांगा ने रेनवीर कपूर की ऐसी हालत कर दी थी 30-400 लोग को मरवाने के बाद भाई वो बंदा मरते मरते बचा था तो वो रियालिटी पे फोकस किया मूवी सांदार तबाही मचाते नजर आ रही है तो पहले दो दिन में आज ये मूवी वर्ल्ड वाइट 282 करोन के आंकरे को ठच करते नजर आ रही है यूज कलेक्स है यार परभास के लिए ऐसा सॉलिट सेनेरियो कमबैक भाई बहावली टू के बाद नहीं था चाहें आप आधिपुरस तो बहुत ही गंदी ट्रॉल हुई थी वही बावजुद इसके यार इस मूवी को परभास को मलब जनता ने जो ट्रस्ट बना के रखा और सॉलिट है आप नजर रिजट देखी सकते हो क्या तबाही मचाईए तो क्या होता है क्या नहीं होता है आप लोगों न स्रागर देख लिए तो में देखली वीडियो में जाहें